इक ओ अंकार सत नाम गर्ता पुरक निर्पो निर्वेर अकाल मूरत अजुनी सैपंग गुर्परसाद वालिय काइनात दो जहां नामे वाली शवद ब्रह्म सत गुरू साहव श्री गुरू ग्रन सहब जी महराजी पावर पवित्रह जुरी अंदर बिराजमान साथ संग जी आओ अपन सब तो पहला दशमेश पिता जी दी बक्षी होई फते नाल सांज पाईये जी परवानों जी फते वाहे गुरू जी का खाल सा वाहे गुरू जी की फते अज में आप चिनाल पंथ केकता अते सिखरहत मर जादा विशेते कुझ भी चार सांज करने हन आओ अपन सब तो पहला इह जार लिए के पंथ की है पंथ परवानत सिखरहत मर जादा उनसार तियार बर तियार सिंगा दे समुच्य समुनू गुरू पांथाख देहन अते इस दी त्यारी दसां गुरू सहेबा ने कीती अते दसां पाक्षा जी ने इस दा अंतम सुरूप बन के गुरियाई गदिसों पी जगत गुरू नानक देब जी दे परकाशतों पहला समाजदा हर वर्ग हर मजब अते हर तारम उस वक्त एकता तो टुटके अनेकता वारी दशा विच विच रहासी ब्रहमणा ने बहुत परकार करके शास्तर वेद अदे पुरान आपस विच लड़ाए गल की उस वक्त लोग पार्मा विच पुल गे सन पई गुर्दास जी हवाला दिन दे हन पई गिलान जगत विच चार वर्ण आश्रम उपाए दस नाम सन्यासिया जोगी बारे पंथ चलाए जंगम अते सरेवडे दगे दिगंबर वाद कराए ब्रहमण बहुत परकार कर शास्तर वेद पुरान लड़ाए काल जुग अंदर परंपुलाए इत्तो तक के हिंदुस्तान ने बाहर ले मता खास करके इसलाम दा जीकर कर दे होए पई गुर्दास ची कहन दे हन के एक नहीं दो नहीं सगो 72 कौमा दी वंड करके पूरे जगत विच कई शाखामा चला दितियां गईयां ठाकर द्वारे गिरा के ओना दी थाते मस्जिदां बना दितियां गईयां गल की चारे पासे पापदा वर्तारा वर्त गयां बहुबाटी जग चलीयां तब ही पए मुहम्मद जारा कौम भात्तर संग कर बहुबिद व्यार विरोध पा सारा ठाकर द्वारे तहक है तह ठावडी मासीत उसारा पापे दा वर्तियां बर्तारा अजेहे प्यारिक समय बिच जदों चारे पासे अग्यां तदहनेरा सी पाप प्रवल अते तर मिर्वल हो चुका सी ऐसे समय सर्वशक्ति मान प्रमात्मा ने सुनी पुकार दा तार प्रव गुर नानिक जग माहे पठाया उस समय संसारी केकता नू कायम करन वास्ते सचे पाथ्षा ने एह अवाज बुलंद कीती ना को हिंदू ना मुसलमान गुरु नानिक देव जी ने कहा के परमेशर नू एक संपूर्ण काई विच मन्यन इथा ते जेकर उसे इस रूप विगाड़े अते बंडिया जावे त तर्म करदे भी बद फूली सकदा तर्म उसे अदार विच बद फूल सकदा है जिस दा अदार एक संपूर्ण परमेशर होवे अते तर्म दे वूटे नू वदर लई एक योग रुत होवे जे एक होए ता उगवे रुती हू रुत होए नानिक पाहें बाहरा कोरें रंग न सोए क्योंगे गुरु नानिक देव जी ने जिस कोम भी नहीं रखी उस दा अदार एक संपूर्ण परमेशर सी अते एक ता दी कस्वट्टी ते ही मार्या सिका जगद विच नानिक निर्मल पंथ चलाया अते वाख वाख जाता पाता उच नीच दे विटकर्यानू दूर कर दे होए एह एलान कर दिता एक पिता एक कसके हम बारिक तू मेरा गुरहाई दुनिया दे सामने एह मत पेश कीता सबको मीत हम आपन किहना हम सवना के साजन एह सिदा अध दे के एक ता दी नीर रख दिती अते एह निर्मल पंथ सिर्फ एक अकाल पुर्ख परमातमान मननवा ना देव दानवा नरा ना सिद साधी का तरा अस्त एक दिगर कुई एक तूई एक तूई सिख तारम दी इस एक तादी नीनों मजबूत कर लई सत्गुरु साहबाने संगत पंगत क्राप परशादी सेवा अते बोलिया नी सेवा सरोवरा नी सेवा करवाई ता जो गुर पांथ विच कोई वितकरा ना रहे केंदरी तरमस्थान अते तारमिक शेहरां दीनी रखवाई अते हर मंदर साहब दे चार द्रवाजर रखके मनुखी एक ताद संदेश दिता खत्री ब्रहमन शूद वैश उपदेश चहां वर्णा को सांजा सर्ब मार्वता दे सर्ब सां ठक ठक नालो लोहार्दी एक को ठाना संसार दे वितकरान जड़तों पुट दे होए एक को खंटे बाटे दा अमर्च शिकाया अते निर्मल पंथ नूँ खाल सा पंथ विच तब्दील कीता अते आप खाल से उते रीज दे होई फुर्मान दे हन हो खाल से का खाल सा मेरो ओत पोट सा गर्बुन देरो खाल सा अकाल पुर्ख की फोज प्रक्टे ओ खाल सा परमातम की मोज पर अपसोस कोमडी बदकिस्मती वेखो इतना महान आलमगीरी मत अत्यामीर गुर्मत फलस्पा होंडे बाब जूद अज साड़ी कोम खेरू-खेरू होई पई है शवदियो पा के होर पासे पाट करें हां इस पंथक एकता भी नीनों मजबूत कर लें सानु एक परदान अकाल पुर्ख परमातमा एक विदान शिरीगुरु ग्रांट साहब जी अते एक निशान साहब दी ताब्या कीता सी अते उस निशान साहब दी रूप रेखानु सिख रहत विच अंकत कीता गया के दो तारा खंडा चक्कर दो किर पाणना अते सर्माई रंग दा फ्रेरा चार चार लगांदा है पर आज पंथ परवानित मर्जादा शट के मोर्दे खंपा वाले पाग में रंगा वाले निशान साहब हो गे हन सत्गुरु जी नेता पंथक एकता व कि पंथक एकता इस तरह दी होनी चाहिदी है जिमें कीडियां दा पौण कुझा दियां डारा अते हिरना दियां डारा हन अते अखीर विच केहन दे हन कि जो इनसान पंथक एकता दे सूत्र विच नहीं ब्रोया जान दा ओ गुर्मक नहीं सगो मनमुक है जैसे एक चीटी पांथा कोट चीटी चली जात एक टक पग दग मग सावदान है जैसे कुझ पांथ पली पांथ शान सहज में उटत आकाश चारी आगे अगवान है जैसे मरिग माल चाल चलत टलता नाही जत्तर तत्तर अगर बागी रमत तत्यान है चीटी खाग मरिग पाँचे लागे जाए प्रानी गुर पंथ शाड चलत अगयान है जित्ते पंथ केक्ता हर सिखले जरूरी है और विचार करिए कि पंथ केक्ता काईम के में रह सकती है पंथ केक्ता नों काईम रखा लई एक सादन समुचे पंथ ने सर 1902 बतितों 1905 तक जो रहत मर जादा श्रियकाल तक सहते बैठ के त्यार किती पंथ केक्ता दा उस्तों वधिया हर कोई फार्मूला नहीं हो सकता गुरूरूप साथ संगर जी एह रहत मर जादा किसे एक तड़े एक जथे एक कमेटी एक कालज जा किसे संपर्दा व्यक्त की महापुर्षदी बढाई होई नहीं अति नाहीं इस विच अपनी मर जी उनसार कोई तब्दिली किती जा सकती सगो समुझे पांथ दी परवान की तो विना इस विच कोई तब्दिली नहीं किती जा सकती इस रहत मर जादा विच जानमतों मर्ण तक पंथक रूप अति शक्षी रूप बिच सिख ने अपना जीवन के में बतीत करना है इस सारा कुछ अंकत कीता गया है सिख हो है जो इस रहत मुताविक अपना जीवन बतीत करता है रहत अवर कश अवर कमावत मन नहीं प्रीथ मुक्षों गंडलावत समा इजाजत नी दिन्दा इसलिए अपने विचार अधिविच ही समाप्त कर दिया होया समुचे खाल सा पंथ नू उपील कर दिया कियाओ मिलवे की महमा बरनसा को नानिक परे प्रिला ते चल दिया होया इस पंथ के एकता दिनी नू मजबूत कर लई हर सिख, हर कारविच, हर गुर्दवारे विच इस रहत मरजादानों लागू का अंदर यतन करिये ताके साड़े भी हो सकन एह लोग सुखिये पर लोग सुहेले, नानिक हर प्रफ आपे मेले इतनिया को बेंतिया परवान का निया जी हो या पुला चुका दिखेमा परवानों जी फते वाहे गुर्जी का खालसा वाहे गुर्जी की फते